ठीक है, और इस क्वेश्चन को देखते हैं कि भाई इसमें क्या करना है हमें। एक अच्छा क्वेश्चन है, लग रहा है सिंपल लेकिन मुश्किल क्वेश्चन है और ये फाइनल का क्वेश्चन है। विंटर 2010 का मतलब ये है कि सी फैप का सवाल है। जब मॉड्यूल सिस्टम होता था तो उसमें एक कॉस्टिंग का पेपर हुआ करता था। अच्छा, अब क्वेश्चन टू में बोलते हैं Ibrahim limited manufactures a variety of products. Ibrahim limited बहुत सारी तरह के प्रोडक्ट्स बनाता है। Ibrahim limited manufactures a variety of products. It has launched a new product in November 2010 and has produced 1000 units या 10 lots up to the year ended 30th November 2010. The variable cost of producing the first lot was as follows. ठीक है, देखो यहाँ पर आपके पास जो है ना वो कंपनी लॉट्स में प्रोडक्शन करती है और हज़ार यूनिट्स जो है वो दस लॉट्स के बराबर है। इसका मतलब एक लॉट में टोटल सौ यूनिट्स होते होंगे। ठीक है, फिर आपके पास जो है वो मटेरियल की कॉस्ट है, लेबर की कॉस्ट है और वेरिएबल ओवरहेड जो है ना वो लेबर का पच्चीस परसेंट है। Fixed manufacturing overheads have been estimated at rupees 1.3 million per annum. Based on past experience, the company expects 90% learning curve ratio to apply on each production lot of 100 units, and a learning effect is expected to prevail up to 500 lots. The expected demand of the product for the next year at two different price levels is as follows. Company की ये एक्सपेक्टेशन है कि अगर वो साढ़े छः सौ रुपये की सेलिंग प्राइस रखेंगे तो पैंतालीस हज़ार चीज़ें बिकेंगी और अगर साढ़े पाँच सौ की सेलिंग प्राइस रखेंगे तो सत्तर हज़ार चीज़ें बिकेंगी। रिक्वायरमेंट है determine which of the above price the company should charge for the next year ending thirtieth November two thousand and eleven. It is given that B is equals to log of 0.9 divided by log of 2 is equals to negative 0.152, 16 marks. देखिए हमें क्या करना है, हमें डिसाइड ये करना है कि क्या मैं साढ़े छः सौ रुपये के हिसाब से एक चीज़ बेचा करूँ या क्या मैं एक चीज़ जो है ना वो साढ़े पाँच सौ रुपये के हिसाब से बेचा करूँ। ठीक है, इस सवाल में, इस सवाल में हमें ये डिसाइड करना है कि हमारा जो साल कब ख़त्म होगा। देखो बोलता है determine which of the above price the company should charge. Company इन दोनों में से क्या प्राइस चार्ज करे फॉर द नेक्स्ट ईयर, अगले साल के लिए, if the, uh, for the year ending thirtieth November two thousand and eleven. अच्छा, अगर कंपनी का ईयर एंड तीस नवंबर दो हज़ार और इलेवन है तो वो स्टार्ट कब हो रहा होगा? पहली, पहली दिसंबर को, है ना।
अब पहले जो है ना वो हम लोग ऑप्शन नंबर वन की वर्किंग करते हैं। Option number one, option number one क्या है? ऑप्शन नंबर वन ये है कि मैं जो सेलिंग प्राइस रखूँ ना, ऑप्शन नंबर वन ये है कि मैं जो सेलिंग प्राइस है ना वो रखूँ साढ़े छः सौ, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन क्या है कि मैं जो सेलिंग प्राइस है वो रखूँ साढ़े छः सौ। अच्छा, अगर मैं ऑप्शन नंबर वन के हिसाब से जाता हूँ और साढ़े छः सौ की सेलिंग प्राइस रखता हूँ तो मेरा सेल्स रेवेन्यू कितना होगा बताओ? अगर मैं ऑप्शन नंबर वन के लिए जाता हूँ और मैं अपनी सेलिंग प्राइस जो है वो साढ़े छः सौ रखता हूँ तो मेरा जो सेल्स रेवेन्यू होगा वो कितना बनेगा? मेरा जो सेल्स रेवेन्यू होगा वो बन जाएगा साढ़े छः सौ, और जब मैं साढ़े छः सौ रुपये के हिसाब से सेलिंग प्राइस रखूँगा तो मेरे फोर्टी फाइव थाउजेंड यूनिट्स बिकेंगे, तो मेरा जो सेल्स रेवेन्यू होगा वो two nine two five zero triple zero, ये मेरा सेल्स रेवेन्यू जनरेट होगा, पहली बात, ठीक है जी। तो two nine two five zero triple zero ये मेरा सेल्स रेवेन्यू जनरेट होगा। सेल्स रेवेन्यू में से हम जो है वो प्रॉफिट पे आने के लिए सारी कॉस्ट को माइनस करते हैं। जाहिर है मुझे अगर ये डिसीजन लेना है कि भाई मैं साढ़े छः सौ रुपये के हिसाब से चीज़ें बेचूँ बेचूँ या मैं साढ़े पाँच सौ रुपये के हिसाब से चीज़ें बेचूँ, तो कंपनी हमेशा ये देखती है कि किस लेवल पर कंपनी का प्रॉफिट सबसे ज़्यादा है। I repeat, company हमेशा ये देखेगी कि किस लेवल पर कंपनी का प्रॉफिट सबसे ज़्यादा है। तो पहले हम ये कर रहे हैं कि हम ये देख रहे हैं कि अगर साढ़े छः सौ रुपये की सेलिंग प्राइस रखी जाए तो उस कंडीशन में मेरी कंपनी में मेरा प्रॉफिट जो होगा इस प्रोडक्ट का वो कितना होगा। अब सेल्स रेवेन्यू तो two nine two five zero triple zero हो गया, यानी कि मैंने सेलिंग प्राइस को नंबर ऑफ यूनिट्स से मल्टीप्लाई किया, साढ़े छः सौ को मल्टीप्लाई किया पैंतालीस हज़ार से, साढ़े छः सौ को पैंतालीस हज़ार से मल्टीप्लाई किया तो two nine two five zero triple zero का मेरा सेल्स रेवेन्यू आ गया। सेल्स रेवेन्यू में से मुझे लेस करना होता है मेरी कॉस्ट। अच्छा, कॉस्ट में आपके पास एक कॉस्ट होती है मटीरियल की कॉस्ट, कॉस्ट में एक कॉस्ट होती है आपकी मटीरियल की कॉस्ट। अब मुझे बताओ कि जब मैं पैंतालीस हज़ार यूनिट्स बनाऊंगा तो मेरी मटीरियल की कॉस्ट कितनी होगी? मुझे बताओ मैं जब पैंतालीस हज़ार यूनिट्स बनाऊंगा तो मेरी मटीरियल की कॉस्ट कितनी होगी, कोई बता सकता है? देखो हमारे पास प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एक बना हुआ है, कुछ वर्किंग दी हुई है, बोला हुआ है कि आपके पास जो है ना वो मटेरियल की कॉस्ट फर्स्ट लॉट फर्स्ट लॉट बनाने पे जो मटेरियल की कॉस्ट लगी थी ना वो तीस हज़ार लगी थी। अच्छा, अभी ये जो मैं अपने पास पी एन एल बना रहा हूँ ना, ये बना रहा हूँ साढ़े चार पैंतालीस हज़ार यूनिट्स का। अच्छा, पैंतालीस हज़ार यूनिट्स का मैं पी एन एल बना रहा हूँ और हर लॉट में हर लॉट में सौ यूनिट्स हैं, हर लॉट में सौ यूनिट्स हैं। कहाँ लिखा हुआ है? ये रहा कॉस्ट पर वन हंड्रेड यूनिट लॉट, हर लॉट में सौ यूनिट्स हैं, हर लॉट में सौ यूनिट्स हैं। तो अगर हर लॉट में सौ यूनिट्स हैं तो पैंतालीस हज़ार डिवाइडेड बाई वन हंड्रेड से मुझे पता चल जाएगा कि मैं कितनी लॉट्स बना रहा हूँ। मैं साढ़े चार सौ लॉट्स बना रहा हूँ।
और एक लॉट पर तीस हज़ार रुपये का मटेरियल लगता है। अगर एक लॉट पर तीस हज़ार रुपये का मटेरियल लगता है तो साढ़े चार सौ लॉट्स बनाने के लिए तीस हज़ार रुपये के हिसाब से, साढ़े चार सौ लॉट्स बनाने के लिए तीस हज़ार रुपये के हिसाब से, तीस हज़ार रुपये के हिसाब से थर्टीन पॉइंट फाइव मिलियन का मटेरियल लगता होगा। क्लियर है? कोई मसला है यहाँ तक? अच्छा, फिर फिक्स कॉस्ट की भी बड़ी सिंपल सी वर्किंग है। मेन मसला लेबर में है तो फिक्स कॉस्ट भी लिख ही देते हैं पहले। देखो, fix, fixed manufacturing overheads have been estimated at 1.3 million per annum, यानी कि मेरे जो फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स होंगे, फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स होंगे वो डायरेक्टली 1.3 मिलियन होंगे, तो 1300000 यानी कि 1.3 मिलियन। इसमें तो कोई मसला ही नहीं है। अब मटेरियल भी हो गया, फिक्स्ड मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स भी हो गए, जो चीज़ बच गई है वो एक तो लेबर की कॉस्ट है और एक वेरिएबल ओवरहेड्स है, बस। वेरिएबल ओवरहेड्स क्या है? Variable overheads is 25% of direct labour. Direct labour की जो भी कॉस्ट होगी वेरिएबल ओवरहेड्स उसका 25% होंगे। यानी कि अब हमें मेनली वर्किंग करनी है लेबर की, अब हमें मेनली वर्किंग करनी है लेबर की, ठीक है, अब हमें मेनली वर्किंग करनी है लेबर की। अब ज़रा गौर से सुनना, गौर से सुनना, गौर से सुनना। देखो, अगर जब हम सवाल स्टार्ट करते हैं वहाँ पर चले ना, जहाँ पर सवाल स्टार्ट हुआ था वहाँ पर चलें, तो वहाँ पर क्लियरली मेंशन था Ibrahim limited manufactures a variety of products. Ibrahim limited बहुत सारी तरह के प्रोडक्ट्स बनाता है। It has launched a new product in November 2010। It has launched a new product in November 2010 का मतलब ये है कि इसने जिस नए प्रोडक्ट को लॉन्च करना था वो इसने साल 2000, नवंबर 2010 में स्टार्ट कर दिया, ठीक है। And has produced 1000 units या 10 lots up to the year ended 30th November 2010. देखें, बात को रिक्वायरमेंट से मैच करें, ये जो ऊपर वाला पैराग्राफ है इसको इस नीचे वाले पैराग्राफ से मैच करें। जो ऊपर वाला पैराग्राफ है वो आपको ये बता रहा है कि जिस प्रोडक्ट की नीचे बात हो रही है उसकी प्रोडक्शन पिछले साल ही शुरू हो गई थी और पिछले साल यानी कि जो साल 30 नवंबर 2010 को ख़त्म हुआ तब तक मैंने उस स्पेसिफिक प्रोडक्ट के 10 लॉट्स या 1000 यूनिट्स बना लिए थे।
हमें जो वर्किंग करनी है ना, हमें जो वर्किंग करनी है, अगर आप सवाल देखते हो तो सवाल है determine which of the above price the company should charge for the next year ending 30 November 2011। हमें जो वर्किंग करनी है वो साल 2011 वाले साल के लिए करनी है, ठीक है। यानी कि हमारा जो रेलेवेंट ईयर एंड है जिसके लिए हम पी एन एल बना रहे हैं वो क्या है। अच्छा देखो, एक तो आपके पास, अ, जो है ना वो लेट से मैं यहाँ पे एक टाइमलाइन बनाता हूँ, मैं यहाँ पर एक जो है ना वो टाइमलाइन बना लेता हूँ। देखो लेट से पहली नवंबर, पहली नवंबर 2010, पहली नवंबर 2010 को जो है ना वो प्रोडक्शन स्टार्ट हो गई। कंपनी का एक ईयर एंड ख़त्म हो गया 30 नवंबर 2010 वाले दिन, और यही दिन जो है वो फर्स्ट दिसंबर 2010 भी था। कंपनी का नया साल शुरू हुआ और ये साल अब ख़त्म होगा 30 नवंबर 2011 वाले दिन या पहली दिसंबर 2011। हमें जो पी एन एल बनाना है, हमें जो डिसीजन लेना है, हमें जो डिसीजन लेना है वो इस साल का डिसीजन लेना है। तो हम ये चेक कर रहे हैं कि इस साल मेरा जो है ना, अगर मैं साढ़े, अगर मैं साढ़े छः सौ की सेलिंग प्राइस रखता हूँ तो इस साल मेरा प्रॉफिट कितना होगा जो साल पहली दिसंबर 2010 को शुरू होता है और 30 नवंबर 2011 को ख़त्म होता है। बात समझ रहे हो? लेकिन ये जो भी प्रोडक्ट जिसकी बात हो रही है, इस प्रोडक्ट के यूनिट्स बनना पिछले साल शुरू हो गए थे और पिछले साल जो है वो 10 लॉट्स बन चुकी थी, 10 लॉट्स बन चुकी थी। लॉट नंबर 1 से लेकर लॉट नंबर 10 जो है, लॉट नंबर 1 से लेकर लॉट नंबर 10 जो है वो पिछले साल में बना चुका था। मैंने प्रोडक्शन पिछले साल शुरू कर दी थी इस नए प्रोडक्ट की। तो अगर मुझे बताओ मैंने प्रोडक्शन पिछले साल शुरू कर दी थी इस नए प्रोडक्ट की, तो लेबर की लर्निंग कब स्टार्ट हुई होगी? क्या इस साल स्टार्ट हुई होगी या पिछले साल? ऑब्वियस ही बात है, जब लेबर ने यूनिट्स बनाना शुरू करे होंगे नए प्रोडक्ट के, चाहे वो पिछला साल हो ये साल हो, जब उसने लेबर ने, मजदूरों ने वर्किंग शुरू करी, यूनिट्स बनाना शुरू करा, तो उनकी लर्निंग का प्रोसेस स्टार्ट हो गया था। इसका मतलब ये वाला जब साल शुरू हुआ ना, तो ऑलरेडी इनके पास 10 यूनिट्स बनाने का एक्सपीरियंस मौजूद था। बात समझ रहे हो? देखो 10 लॉट्स इन्होंने 30 नवंबर 2010 से पहले बनाई थी, यानी कि इस ईयर एंड से पहले बनाई थी। तो इसका मतलब ये हो गया कि इस ईयर एंड से पहले वाला जो ईयर एंड था तब तक ये लोग 10 चीज़ें बना चुके थे, 10 चीज़ें बनाने का एक्सपीरियंस इनके पास था। ये लोग लॉट नंबर 1 से लॉट नंबर 10 पिछले ही साल बना चुके थे।
अभी हम जो पी एन एल बना रहे हैं वो साढ़े चार सौ लॉट्स का बना रहे हैं, यानी कि इस साल अगर वो साढ़े चार सौ लॉट्स बनाएं तो प्रॉफिट कितना होगा ये हम देख रहे हैं। अब अगर मैं इनकी लॉट की नंबरिंग करूं तो मुझे बताओ लॉट नंबर कौन सा होगा। देखो लॉट नंबर वन से लॉट नंबर टेन यानी कि दस लॉट्स पिछले साल बना ली। इस साल साढ़े चार सौ लॉट्स जो हम बना रहे हैं वो लॉट नंबर कहाँ से कहाँ होगा? वो होगा लॉट नंबर इलेवन से लेकर लॉट नंबर फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी। कहने को इस साल साढ़े चार सौ चीज़ें बना रहे हैं, लेकिन लेबर जब चीज़ें बनाता है उसकी लर्निंग तब शुरू होती है जब वो कोई यूनिट मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दे। यहाँ पर लेबर की लर्निंग पिछले साल शुरू हुई है और पिछले साल वो दस यूनिट्स बना चुका था, इसका मतलब कुछ हद तक वो काम पिछले साल सीख चुका था। इस साल जब लेबर चीज़ें बनाएगा तो वो सब भूल नहीं गया होगा, बल्कि उसके पास ऑलरेडी एक्सपीरियंस मौजूद है। तो इस साल जब वो चीज़ें बना रहा है तो वो साढ़े चार सौ चीज़ें तो बना रहा है, लेकिन अगर लेबर के पर्सपेक्टिव से देखें कि उसने अपनी ज़िंदगी में पूरे कितने यूनिट्स बनाए, तो हम कहेंगे कि फोर सिक्सटी यूनिट्स बना लिए। पहले से लेकर दसवां यूनिट पिछले साल बनाया, ग्यारहवें से लेकर यूनिट नंबर फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी इस साल बनाया। तो लेबर के एंगल से अगर हम सोचें ना तो उसकी कुछ लर्निंग पिछली बार हो चुकी होगी। अब बताएं यहाँ तक बात क्लियर है? हाँ भाई, यहाँ तक बात क्लियर है, सही है।
Yes sir. Yes sir.
अच्छा, अब एक और बात इस सवाल में जो है ना वो ये है कि लर्निंग कैसे हो रही है। देखो वो बोलता है कि based on past experience the company expects ninety percent learning curve ratio. अच्छा, इसके अगेंस्ट जो बी आना चाहिए वो सवाल के एंड में दिया हुआ है, लेकिन एक और चीज़ लिखी हुई है, to apply on each, to apply on each production lot size of hundred units. यानी कि लर्निंग जो हो रही है ना वो लॉट्स में हो रही है। यानी कि इस सवाल में मेरा जो ए होगा ना, ए होगा ना वो क्या होगा, जो मेरा ए होगा ना वो होगा time taken for first lot या cost for first lot. Units में वर्किंग नहीं होगी। अगर लर्निंग जो है वो लॉट्स में हो रही है तो ए जो है वो time for the first lot होगा या cost for the first lot की वैल्यू होगी। और वाई क्या होगा, वाई आपके पास अगर आपने टाइम दिया तो average time for X lots होगा या फिर average cost for X lots. यानी कि हर चीज़ जो है ना वो लॉट्स में होगी, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि सवाल में ये लिखा हुआ है कि जो लर्निंग होती है वो लॉट्स में होती है। तो जब लर्निंग लॉट्स में होती है तो ए भी लॉट्स में आएगा, वाई भी लॉट्स में आएगा। अच्छा, आप मुझे बताओ क्या यहाँ पर पहली लॉट बनाने के लिए टाइम दिया हुआ है या पहली लॉट बनाने की कॉस्ट दी हुई है?
यहाँ पर इस सवाल में पहली लॉट बनाने का टाइम नहीं दिया हुआ, पहली लॉट बनाने की कॉस्ट दी हुई है। ऊपर आपके पास जो टेबल बना हुआ है उसकी हेडिंग है, टेबल की हेडिंग है the variable cost of producing the first lot was as follows. ये पहली लॉट बनाने की कॉस्ट है। The variable cost of producing first lot was as follows, और इसमें लिखा हुआ है कि डायरेक्ट लेबर पहली लॉट बनाने के लिए बीस हज़ार का लगेगा। अच्छा सर, अब ये जो मसला आपने टाइमलाइन में हाईलाइट किया ये कैसे एड्रेस करेंगे? इस साल की लेबर की कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए हम करेंगे क्या, सुने ज़रा गौर से सुनिएगा। हम जो है ना लेबर को ये बोलेंगे कि भाई तुमने लॉट नंबर वन से लॉट नंबर फोर सिक्सटी जो है ना वो किस कॉस्ट में बनाया, उसमें से हम तुम्हारे लॉट नंबर वन से टेन जो तुमने पिछले साल बनाए थे उसकी कॉस्ट को माइनस कर देते हैं, तो हमें पता चल जाएगा कि तुमने लॉट नंबर इलेवन से लॉट नंबर फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी कितने टाइम में, कितने कॉस्ट में बनाया जो कि इस साल बनाई है। देखें लेबर ने, लेबर ने, लेबर ने पहले दूसरे साल पूरा मिल मिलाकर चार सौ साठ चीज़ें बनाई होंगी, उसमें से पहली दस चीज़ें उसने पिछले साल बनाई थी उसकी कॉस्ट निकाल देंगे, तो जो साढ़े चार सौ चीज़ें इस साल बनाई थी उसकी कॉस्ट आ जाएगी। बात समझ में आई? भाई मैं पहले से लेकर फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी लॉट्स की कॉस्ट कैलकुलेट करता हूँ, उसमें से पहले से लेकर दसवें लॉट्स जो पिछले साल बनाए थे उसकी कॉस्ट को माइनस कर देता हूँ, तो इस साल जो लॉट नंबर, लॉट नंबर ग्यारह से लॉट नंबर फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी ये जो लॉट्स बनी है उसकी कॉस्ट आ जाएगी। क्योंकि मुझे जब मैं इक्वेशन लगाऊंगा तो मुझे जो कॉस्ट मिलेगी वो वन से स्टार्ट होती है। अब मुझे बताओ कि जो वन हंड्रेड एंड सॉरी जो फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी लॉट्स हैं जो लेबर ने बनाई है, दस पिछले साल की, साढ़े चार सौ इस साल की, इसकी टोटल कॉस्ट क्या होगी? इसकी टोटल कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए ए, ए यानी कि बीस हज़ार इंटू एक्स यानी कि four sixty, power B, power B, power कितना दिया हुआ है हमारे पास सवाल में, negative zero point one five two, A X power B into X. देखो मैं क्या कर रहा हूँ, ए एक्स पावर बी ये ब्रैकेट में है यानी कि फोर सिक्सटी लॉट्स बनाने की एवरेज कॉस्ट, और उसको फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी से, सॉरी फोर सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो मेरे पास फोर सिक्सटी लॉट्स की टोटल कॉस्ट आ जाएगी। बात को ज़रा अच्छे से समझो, मैंने ए एक्स पावर बी लगाया, ए एक्स पावर बी से मुझे पता चल गया कि फोर सिक्सटी लॉट्स की एवरेज कॉस्ट क्या है, और उसको जब मैंने फोर सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया तो मुझे ये पता चल गया, गया कि फोर सिक्सटी लॉट्स की टोटल कॉस्ट क्या होगी। आयशा, ज़ईम, सबको क्लियर है? नुमान, हुदैद, सही है।
Yes sir.
तो आप बताओ 460 लॉट्स की कॉस्ट कितनी बनती है? 460 लॉट्स की कॉस्ट निकालने के लिए हमने 20,000 यानी कि ए, ए यानी कि cost for the first lot multiplied by x की पावर नेगेटिव 0.152 यानी कि 460 की पावर नेगेटिव 0.152 मल्टीप्लाइड बाई 460 किया तो 3622836 जो है वो मेरे पास 1 से लेकर 460 लॉट्स की कॉस्ट है। अच्छा जी, इसमें से अब माइनस कर देते हैं पहले 10 लॉट्स की कॉस्ट। इसमें से पहले 10 लॉट्स की कॉस्ट अगर मैं मुझे माइनस करनी है तो ए, ए यानी कि पहले लॉट की कॉस्ट इंटू एक्स, एक्स यानी कि number of lots power negative 0.152, ये पहले 10 लॉट्स की एवरेज कॉस्ट आ गई, पहले 10 लॉट्स की एवरेज कॉस्ट आ गई और इसको 10 से मल्टीप्लाई कर दिया तो इससे हमारे पास पहले 10 लॉट्स की टोटल कॉस्ट आ जाएगी। A X power B multiplied by 10 से हमारे पास पहले 10 लॉट्स की टोटल कॉस्ट आ जाएगी 20,000 मल्टीप्लाइड बाई 10 की पावर नेगेटिव 0.152 मल्टीप्लाइड बाई 10, तो ये 140939 बन गया। अब हम इसमें से इसको माइनस कर देते हैं तो हमारे पास ये लॉट नंबर 11 से लॉट नंबर 460 जो इस साल च-, साढ़े चार सौ लॉट्स बनी है उसकी कॉस्ट आ गई, यानी कि लेबर की कॉस्ट आ गई, ये लेबर की कॉस्ट आ गई, ठीक है। अच्छा जी, वेरिएबल ओवरहेड्स कितने हैं सर? सर वेरिएबल ओवरहेड जो है ना वो लेबर की कॉस्ट का 25% है, तो हमने इसी का 25% ले लिया और फाइनली हमने अपना प्रॉफिट कैलकुलेट कर लिया। जो प्रॉफिट होगा हमारा वो होगा sales revenue minus material, fix manufacturing overheads, labour, variable manufacturing overheads, 10097629। ठीक है जी। कोई किसी किस्म का मसला है काइंडली मुझसे डिस्कस करें, मुझे ज़रूर बताएं। बिफोर वी मूव ऑन सारे अपने जितने भी कंसर्न्स हैं वो रिजॉल्व करवा लें और मुझसे पूछ लें कि भाई आपने जो है वो कोई अगर कोई चीज़ समझ नहीं आई है, कोई बात समझ नहीं आई है, काइंडली मुझसे पूछें ताकि मैं उस चीज़ को रिजॉल्व करूं।
सर मेरा लास्ट क्वेश्चन से सवाल था।
लास्ट क्वेश्चन में से सवाल था। अच्छा चलो एक मिनट रुको, लास्ट क्वेश्चन में क्या सवाल था बताओ, वो मैंने मिनिमाइज़ कर दिया वैसे।
जी सर। सर वो आपने कॉस्ट वगैरह समझाया था ना, आपने अपलोड कर दिया था, मैं रिकॉर्डिंग देख लूँगा।
आ, हाँ मैंने अपलोड कर दिया है, बिल्कुल अपलोड कर दिया, और आज मैं इसका आंसर भी शेयर कर दूंगा आप लोगों से, ठीक है।
ओके सर, मैं रिकॉर्डिंग देख लूँगा।
चलो बताओ क्या हुआ अभी, और किसी का कोई क्वेश्चन? ठीक है, 10097629 सही है। अच्छा, अब ये तो उस कंडीशन में प्रॉफिट आ रहा है, ये तो उस कंडीशन में प्रॉफिट आ रहा है जब आप साढ़े चार सौ लॉट्स बेचोगे और एक लॉट साढ़े छः सौ की बेचोगे, ये इसकी वर्किंग है। हमें डिसीजन कैसे लेना है? हमने ये एक बेसिस पर प्रॉफिट कैलकुलेट किया ना भाई, एक तरीके से तो ये प्रॉफिट आ सकता है, ठीक है। अब हमें ऑप्शन नंबर 2 भी देखना होगा। पहले बता दो ऑप्शन नंबर 1 सबको क्लियर है, काइंडली इसकी पिक्चर ले लो। आई होप कि ऑप्शन नंबर 1 सबको क्लियर है, काइंडली इसकी पिक्चर ले लो ताकि हम आगे बढ़ें।
क्लियर है ना? हाँ, दोनों को कंपेयर करना होगा ना। तो अब हम ऑप्शन नंबर टू पर आते हैं और यहाँ पर मैं करता हूँ ऑप्शन नंबर टू। हुदैद, मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा स्टार्ट ऑप्शन नंबर टू बता देता हूँ, उसके बाद तुम लोग कंटिन्यू कर लेना, ठीक है। अच्छा सुनो ज़रा गौर से सुन लो पहले सब। देखो एक जगह पर लर्निंग रुक भी रही है, मैं आप लोगों को डायग्राम बनवा देता हूँ, ऑप्शन नंबर टू का डायग्राम बना देता हूँ, गौर से सुनना। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, the learning curve effect is expected to prevail up to seven, up to five hundred lots. The learning curve effect is expected to prevail up to five hundred lots. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि अगर, अ, पाँच सौ लॉट्स बना लिए तो लर्निंग, लर्निंग रुक जाएगी, ऐसा ही है। अच्छा अब देखो ऑप्शन नंबर टू में आप क्या बोल रहे थे? ऑप्शन नंबर टू में आप बोल रहे थे साढ़े पाँच सौ की सेलिंग प्राइस रखूंगा और सत्तर हज़ार यूनिट्स यानी कि सेवन हंड्रेड लॉट्स बना लूँगा इस साल, सेवन हंड्रेड लॉट्स बिक जाएंगी, ठीक है। अच्छा अब देखो आपने फर्स्ट नवंबर दो हज़ार दस को प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी, पहली बार आपका ईयर एंड कब ख़त्म हुआ? आपका पहला ईयर एंड ख़त्म हुआ थर्टी नवंबर दो हज़ार दस। ये आपसे परटेन नहीं करता, यानी कि जिस साल का पी एन एल बनाना है उस साल से परटेन नहीं करता। इस साल बताओ कितनी लॉट्स बनाई थी? पहली नवंबर दो हज़ार दस और तीस नवंबर दो हज़ार दस के बीच में कितनी चीज़ें मैंने बना ली थी एज पर सवाल? एज पर सवाल मैंने पहली नवंबर दो हज़ार दस और तीस नवंबर दो हज़ार दस के बीच में मैंने बना ली थी एक से लेकर दस लॉट्स, यानी कि पहली दस लॉट्स। अब अगर मैं ऑप्शन नंबर टू पर जाता हूँ, अगर मैं ऑप्शन नंबर टू पर जाता हूँ, अगर मैं ऑप्शन नंबर टू पर जाता हूँ तो ऑप्शन नंबर टू के हिसाब से मैं ये वाला जो साल होगा जो तीस नवंबर दो हज़ार ग्यारह को ख़त्म होगा, ऑप्शन नंबर टू पर जब मैं जाऊंगा, जब मैं प्राइस रखूँगा साढ़े पाँच सौ, तो मैं कितनी लॉट्स बना लूँगा? यस, मैं सात सौ लॉट्स बना लूँगा, जो कि होगी लॉट नंबर इलेवन से लॉट नंबर सेवन हंड्रेड and ten, ठीक है, ऐसा ही है, ठीक है ना भाई। मैं इस बार सात सौ लॉट्स बना लूँगा और जो होंगी लॉट नंबर इलेवन से लॉट नंबर सेवन हंड्रेड and ten. अच्छा मैं अब आप लोगों को एक चीज़ पूछता हूँ, क्या मैं ये जो सेकंड वाला पार्ट है ये सॉल्व करने के लिए मैं total cost of first seven hundred and ten lots यानी कि वन से लेकर 710। क्या मैं ऐसा करूँगा कि इसमें से मैं माइनस कर दूँ total cost of first ten lots, यानी कि लॉट नंबर वन से लेकर लॉट नंबर टेन। क्या ये सही है? अगर मैं पहले 710 लॉट्स की कॉस्ट में से, यानी कि पहले दूसरे साल जितनी भी लॉट्स बनाई टोटल, उसमें से पहले 10 लॉट्स की कॉस्ट को माइनस कर दूं जो पिछले साल बनाई है, तो क्या मेरे पास लॉट नंबर 11 से लॉट नंबर 710 के बीच की कॉस्ट आ जाएगी? क्या ये तरीका यहाँ पर भी वैलिड होगा जैसा हमने पिछले पार्ट में किया या नहीं? हाँ जी।
नहीं सर, क्योंकि क्योंकि लर्निंग स्टॉप हो रही है।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये तरीका यहाँ पर इनवैलिड हो जाएगा। रीज़न ये है कि बीच में लर्निंग स्टॉप हो रही है। जब लर्निंग स्टॉप हो जाती है, जब लर्निंग स्टॉप हो जाती है, लर्निंग के स्टॉप हो जाने के बाद हर अगला यूनिट उतने ही टाइम में बनता है जितना लर्निंग स्टॉप होने वाला यूनिट बना है। अच्छा, पहले तो मुझे इसका मतलब ये हो गया कि लर्निंग जहाँ पर स्टॉप हुई है ना वो 500 यूनिट पर हुई है, तो हम मुझे जो है ना वो पहले तो कॉस्ट ऑफ 500 यूनिट ढूंढनी होगी, और उसके लिए मुझे क्या करना होगा, कॉस्ट ऑफ 500 यूनिट्स माइनस कॉस्ट ऑफ 499 यूनिट्स। एक काम तो मुझे ये करना होगा कि मैं 500, अगर मुझे ये ढूंढना है ना कि कॉस्ट ऑफ 500 यूनिट जहाँ पर लर्निंग रुकी है, जहाँ पर लर्निंग रुकी है, जहाँ जिस जगह पर लर्निंग रुक गई है वो यूनिट कितनी कॉस्ट में बना होगा, तो उसके लिए पहले 500 यूनिट्स की कॉस्ट में से पहले 499 यूनिट्स की कॉस्ट को माइनस करूंगा तो 500 यूनिट जहां पर लर्निंग रुक गई है ना उस यूनिट की कॉस्ट आ जाएगी। पहला काम मुझे ये करना होगा, पहला काम मुझे ये करना होगा, ये स्टेप नंबर वन होगा, ठीक है। अच्छा सर फिर क्या करेंगे, अब ज़रा गौर से सुनना। मैं क्या करूँगा, मैं पहले से लेकर 500, पहले से लेकर 500, 500 क्यों सर, जहाँ पर लर्निंग रुकी है, मैं पहले से लेकर 500 जो आपके पास यूनिट्स होंगे उसकी कॉस्ट लूँगा, उसमें से मैं माइनस कर दूंगा यूनिट नंबर वन से यूनिट नंबर टेन की कॉस्ट, क्योंकि ये यूनिट्स लास्ट ईयर बने हैं। तो मेरे पास कौन से लॉट्स की कॉस्ट आ जाएगी, लॉट नंबर 11 से लॉट नंबर 500 की कॉस्ट आ जाएगी, ठीक है, जो कि 490 लॉट्स बनते हैं। देखो मैं पहला स्टेप तो ये करूँगा कि 500वीं लॉट कितने टाइम कितनी कॉस्ट में बनती है उसकी वैल्यू ढूंढ ली। फिर ये मेरा दूसरा स्टेप नंबर टू होगा। ये स्टेप नंबर टू जो है इसमें हमने क्या किया, हमने ये देखा कि यार जिस जगह लर्निंग रुक रही है, यानी कि जो पहले 500 लॉट्स हैं, लॉट नंबर वन से लॉट नंबर 500 उसका क्या खर्चा है, और उसमें से मैंने माइनस कर दिया पहले से लेके दसवें लॉट का खर्चा, तो मेरे पास लॉट नंबर 11 से लॉट नंबर 500 का खर्चा आ गया, ये 490 लॉट्स हैं। ये स्टेप नंबर टू होगा।
ठीक है। इससे मुझे अभी अगले पूरे साल की सारी कॉस्ट पता नहीं चली, लेकिन मुझे लॉट नंबर 11 से लॉट नंबर 500 जो मुझे सेकेंड ईयर में मैंने बनाए थे उसकी कॉस्ट पता चल गई, और ये 490 लॉट्स की कॉस्ट होगी। सर इसके अलावा क्या होगा? इसके अलावा फिर आप जो है ना वो लॉट नंबर 501 से लेकर लॉट नंबर 710 ये जो लॉट्स है ना इसकी कॉस्ट को ऐड कर दोगे, ये आपकी 210 लॉट्स बनती हैं और 490 और 210 टोटल 700 बन जाता है। सर ये कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे? ये कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए, ये कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए आपने जो 500 लॉट की कॉस्ट होगी, cost for 500 lot multiplied by 210 करना, ठीक है। अच्छा नोमान सुनो ज़रा गौर से सुनना नोमान। देखो नोमान, मैंने जो है ना वो 10 लॉट्स पिछले साल बना ली थी, लॉट नंबर 1 से लॉट नंबर 10, ऐसा ही है, ठीक है। इस साल मैंने जो लॉट्स बनाई होंगी वो टोटल 700 बनाई हैं, टोटल लॉट 700 बनाई है, लेकिन अगर उनको नंबरिंग दो, अगर उनको नंबरिंग दो तो लॉट नंबर 11 से लॉट नंबर 710 बनता है। अगर नंबरिंग दो, अगर हम पिछले साल की लॉट से नंबरिंग दें, उनको सीरियल नंबर दें, तो इसका मतलब दोनों सालों में मिल मिलाकर, दोनों सालों में मिल मिलाकर, दोनों सालों में मिल मिलाकर 710 चीज़ें बनी हैं। पहले साल 10 चीज़ें बनी थी और पहले साल 10 चीज़ें बनी थी और दूसरे साल 700 चीज़ें बनी थी। पहले साल 10 चीज़ें बनी थी, दूसरे साल 700 चीज़ें बनी थी। टोटल आपने पहले दूसरे दोनों सालों में 710 चीज़ें बनाई हैं, ठीक है, ये समझ गए। अच्छा, अब हमारे पास लर्निंग जो है ना, लर्निंग वो 500 यूनिट पर रुक रही है। लर्निंग जो है वो 500, जी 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 मैं मैं एक एक कर कर आता हूँ, मैं एक एक, नहीं सेवन टेन क्वेश्चन में नहीं लिखा हुआ।
सर ये सेवन टेन क्वेश्चन में लिखा हुआ है।
देखो बेटा, आपने क्वेश्चन में ये लिखा हुआ है ना कि पिछले साल आपने 10 लॉट्स बनाई हैं, देखो यहाँ पे देखो, सही है ना ये, इसका मतलब गिनती करो, आप एक काम करो, एक एक चीज़ बनाओ और उस पर नंबर लिखो, तो लॉट नंबर 1 से लॉट नंबर 10 हो गया।
यस सर.
ये पिछले साल बनाई है, पिछले साल मैंने 10 चीज़ें बनाई, लॉट नंबर 1 से लॉट नंबर 10। आयशा ये बात क्लियर है?
Yes sir.
अच्छा, अब देखो ऑप्शन नंबर 2 के हिसाब से, ऑप्शन नंबर 2 के हिसाब से, ऑप्शन नंबर 2 के हिसाब से इस साल कितनी चीज़ें बनाऊंगा, इस साल कितनी चीज़ें बनाऊंगा?
Yes sir, yes sir, right.
700 चीज़ें बनाऊंगा। तो 710 इसलिए हो गया क्योंकि लेबर ये बोलेगा कि मैंने टोटल 710 लॉट्स बना ली हैं। लॉट नंबर 1 से 10 10 चीज़ें पिछले साल, 11 से 710 इस साल, जो कि 700 बनती हैं। ठीक है आयशा?
Yes sir.
सही है ना? तो मैंने इस साल जो लॉट नंबर्स के हिसाब से चीज़ें बनाई हैं ना, वो 11 टू 7 10 बनाई हैं। मैंने इस साल नंबर्स के हिसाब से, अगर मैं ज़ीरो से नंबरिंग स्टार्ट करूँ, पिछले साल की पहली लॉट से नंबरिंग स्टार्ट करूँ, तो उस सेंस में मैंने 11 से लेकर 710 वाली चीज़ें इस साल बनाई हैं। अच्छा, अब लर्निंग रुक रही है 500 लॉट पर, तो मैंने कॉस्ट ऑफ 500 लॉट निकालने के लिए 500 लॉ-, 500 यूनिट्स की या लॉट्स की कॉस्ट में से 499 की कॉस्ट को माइनस किया। ये कॉन्सेप्ट हमने पहले भी पढ़ा है, ये स्टेप नंबर 1 हो गया। ठीक है भाई, यहाँ तक सब साथ हो। नुमान, ये क्लियर है कि 500 यूनिट या 500 लॉट की कॉस्ट कैसे निकलेगी? 500 में से 499 की कॉस्ट को माइनस कर दो, 500 की आ जाएगी। इसके बाद आपने क्या किया, आपकी जहाँ पर लर्निंग रुक रही थी, जहाँ पर लर्निंग रुक रही थी, पहले तो वहाँ तक की कॉस्ट कैलकुलेट कर ली। आपने क्या किया, आपने देखा यार 1 से लेकर 500 लॉट्स कितनी कॉस्ट में बन रही हैं, और उसमें से 1 से 10 यानी कि जो लॉट्स पिछले साल बनाई थी उसकी कॉस्ट को हटा दिया, तो आपके पास लॉट नंबर 11 से लॉट नंबर 500 which in terms of quantity 490 चीज़ें बनती हैं उसकी कॉस्ट आ जाएगी, और इन टर्म्स ऑफ नंबरिंग 11 से 500 जो आपके लॉट नंबर थे उनकी कॉस्ट आ जाएगी। ठीक है नोमान, ये भी क्लियर है? ठीक है नोमान, ये भी क्लियर है ना बेटा? मैंने 500 में से पिछ-, पिछले साल जो 10 चीज़ें बनाई थी वो हटा दी। अच्छा, अब क्या हुआ, अब मैंने ये कॉस्ट जो है ना, ये कॉस्ट, ये तो मेरे पास 490 लॉट्स की कॉस्ट है, ठीक है ना, यानी कि 11 से 500 की कॉस्ट है। अब 210 चीज़ें वो हैं जो लॉट नंबर 501 से लॉट नंबर 710 है, इसकी कॉस्ट कैसे आएगी, जितनी 500 लॉट की कॉस्ट होगी उसको 210 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब बता दो भाई किसी का इसमें कोई सवाल है, फिर मैं आप लोगों को चाहूँगा कि ये आप लोग खुद करो ट्राई और मैं आपको आंसर दूँ और फिर उससे मैच करो। बट पहले आप लोग मुझे बता दो कि इसमें किसी किस्म का किसी को कोई भी डाउट, क्वेश्चन, कोई भी मसला है तो मुझे बताओ। मैंने प्रोसीजर समझा है कि किस तरह से सेकंड पार्ट में लेबर की कॉस्ट कैलकुलेट होगी। काइंडली मुझे बता दो किसी किस्म का कोई भी मसला, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी, कोई कंसर्न है तो मैं वो रिजॉल्व करवा दूँ। आयशा, हुदैद, नोमान, ज़ईम, आयशा, हुदैद, नोमान, ज़ईम, आप चारों को किसी किस्म का कोई भी मसला है तो काइंडली मुझे बता दो ताकि मैं आप लोगों की क्वेरी को रिजॉल्व करूं। कोई मसला नहीं है।
नो मसला सर, कोई मसला नहीं है।
अब आप लोग, अब आप लोग इस सवाल को अपने पार्ट पर सॉल्व करो और उसके बाद फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में लर्निंग कर्व और लेबर की मज़ीद प्रैक्टिस करते हैं। ये क्वेश्चन आपने करना है और आपने जो है ना इसके फ़ौरन बाद वाला जो, बल्कि चलो हाँ चलो कर लेना ये क्वेश्चन, और इसके फ़ौरन जो बाद एक और क्वेश्चन नंबर 2 आ रहा है अदनान लिमिटेड वाला, वो क्वेश्चन आपने ट्राई करना है। तो दो क्वेश्चन है आप लोगों के पास। क्वेश्चन नंबर 1 जो था वो तो आधा तकरीबन मैं करवा चुका हूँ, उसको आप लोगों ने कंप्लीट करना और अभी ही कर लेना, और क्वेश्चन नंबर 2 आपका प्योर होमवर्क है। ठीक है भाई, तो इंशाल्लाह फिर वेडनेसडे को वापस से एक सेशन रख लेंगे ताकि लर्निंग कर्व ख़त्म हो जाए। नेक्स्ट वीक फिर इंशाल्लाह लेबर की प्रैक्टिस कर लेंगे। चलो अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। मैं इसको अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है, ये अपलोड हो जाएगा अभी 5-10 मिनट में। अल्लाह हाफिज़।